हेलो एवरीवन, तो इंग्लिश की बहुत ही बेहतरीन तैयारी कर रखी है। तो आज का ये वीडियो अगर आप एग्जाम से 10 मिनट पहले भी देख रहे हो, एग्जाम सेंटर के बाहर देख रहे हो, तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसी लास्ट मिनट टिप्स बताने वाला हूं जिसके हेल्प से अगर आपने उनको इंप्लीमेंट किया तो आपको एग्जामिनर खुश होकर के 10 नंबर ज्यादा ही देगा, आपका नंबर कटने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। तो बिना टाइम वेस्ट के चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर देखो, देखना तो पूरी पूरी देखना, क्योंकि अगर आधी नॉलेज लेकर के जाओगे तो फिर बोलोगे कि मार्क्स कट गए आपकी वजह से। तो टू एक्स पर देख लेना, लेकिन पूरी जरूर से देखना। तो सबसे पहला पॉइंट आता है कि भैया एग्जाम से डर लग रहा है कि एग्जाम के अंदर पता नहीं क्या पूछा जाएगा, मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। तो सबसे पहली बात तो यह है कि एग्जाम जो है ना वो काफी ज्यादा ईजी रहेगा, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। जो तुमने पढ़ा है वही एग्जाम के अंदर आएगा, यही अपना कॉन्फिडेंस रखना है। देखो यार, क्योंकि जब तक आपके अंदर कॉन्फिडेंस रहेगा ना तो आप उसमें क्वेश्चंस भी आएंगे ना तो भी आप उनको आसानी से कर सकते हो। ये कॉन्फिडेंस आपको होना चाहिए। अगर आपके पास में कॉन्फिडेंस नहीं है यार, क्योंकि कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज होती है जो कि अगर होती है ना तो इंसान बहुत कुछ कर लेते हैं, लेकिन सब कुछ करने के बाद भी अगर एक कॉन्फिडेंस नहीं रहता ना अंदर की भाई मैं अच्छे से ही करके आऊंगा, तो वो काम हमसे होता नहीं है। तो इसीलिए सबसे पहले कॉन्फिडेंस रखो अपने आप के ऊपर कि यार जो मैंने पढ़ा है ना वही एग्जाम के अंदर एज इट इज आएगा और उससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। और एक बात मैं आपको रियलिटी बताता हूं कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स का कभी भी सिलेबस पूरा नहीं होता, कुछ ना कुछ ऐसे टॉपिक्स होंगे जो कि आपने नहीं किए हैं, तो उनको लेकर के डरना नहीं है, क्योंकि आप ऑलरेडी बहुत सारा सिलेबस पढ़ चुके हैं, जो बाकी है वो इतना सा पोर्शन है, तो इसको लेकर के डरना नहीं है। पेपर बहुत ही ज्यादा इजी होगा, लेकिन जो सीबीएसई ना वो क्या करता है कि इजी तो देगा, प्लस ऑफ उसको क्या करेगा, वो करेगा लेंदी। तो जिस वजह से क्या होता है कि स्टूडेंट्स को इसके लिए टाइम मैनेजमेंट बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो मैं आपको टाइम मैनेजमेंट बताऊंगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुन लेना। अब देखो, आपको एग्जाम के अंदर है ना टोटल है ना 195 मिनट्स मिलेंगे। अब आप बोलोगे कि भैया पेपर तो 180 मिनट का ही होता है, 15 मिनट कहां से मिल गई? आपको जो पेपर रीडिंग के लिए दिया जाता है ना वो वाली 15 मिनट है ना, इसको आपको यूज करना है। इस 15 मिनट के अंदर आप ऑलरेडी मैक्सिमम स्टूडेंट से आगे निकल जाओगे, क्योंकि यहां पर आपके प्लस ऑफ 10 मार्क्स हो जाएंगे। वो कैसे होंगे वो मैं बताता हूं। तो अब ये जो पेपर रीडिंग का टाइम है इसको आपको 5 मिनट एडिशनल लेने हैं। 20 मिनट में आपको कोशिश करनी है कि आपका जो पहला पैसेज है रीडिंग पैसेज को आप रीड कर लो और उसके आंसर्स को आपको फाइंड आउट करना है। बस 20 मिनट के अंदर, स्टार्टिंग के 20 मिनट में 15 मिनट तो आपको पेपर रीडिंग के लिए मिलेंगे, प्लस ऑफ 5 मिनट आप एडिशनल लेकर के उसके टोटल जो आंसर्स हैं उनको आप फाइंड आउट कर लेंगे। उसको अभी लिखना नहीं है आपको, बस इस 20 मिनट के अंदर ये करना है। तो इन 20 मिनट में आप ऑलरेडी सभी स्टूडेंट से प्लस ऑफ 10 मार्क्स आगे हो जाएंगे, क्योंकि एक पैसेज को सॉल्व करने में इतना ही टाइम लगाना है, इससे टाइम ज्यादा आपको नहीं देना है। रीडिंग पैसेज को करने का सबसे बेस्ट तरीका होगा, जब तक बच्चे पेपर स्टार्ट करेंगे जब तक आप ऑलरेडी उनसे 10 नंबर आगे होंगे। और फिर आपको क्या करना है, जल्दी से उसके आंसर लिख देना। फिर जो सेकंड रहेगा उसमें भी आपको क्या करना है, 20 मिनट के अंदर अंदर उस सेकंड वाले पैसेज को भी सॉल्व कर लेना है, क्योंकि इसको सॉल्व करने से क्या होगा, कि हमारा जो सबसे ज़्यादा जो टाइम कंज्यूमिंग पार्ट होता है ना, उसे हम लोग पहले कर लेते हैं। तो पहले जो हमारा दिमाग होता है वो एकदम से फ्रेश होता है, हम पूरी पूरी चीज़ अच्छे से समझ लेते हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि हम अनसीन passage को आसानी से और जल्दी सॉल्व कर पाएंगे। और फिर उसके बाद में आपको अटेम्प्ट करना है आपका लिटरेचर सेक्शन, जो कि सेक्शन सी रहेगा, सबसे बड़ा सेक्शन। इसके लिए आपको एक सवा एक घंटा लेकर के चलना है कि एक डेढ़ घंटे के अंदर आपको एक कंप्लीट हो जाना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको जब भी आंसर्स आप लिख रहे हो तो सेक्शन सी के अंदर आपको ध्यान रहे कि आपको कुछ कुछ बातें हैं जो कि जरूर से इंक्लूड करनी है, जिसमें सबसे पहली बात है कि आपको ये दो पॉइंट तो हर एक आंसर में इंक्लूड करने हैं, प्लस ऑफ उनको अंडरलाइन भी करना है। इसमें कोई अलग अंडरलाइन करने में बहुत सारे स्टूडेंट को डर लगता है कि भैया कुछ ऐसी चीज लिख दी जिससे कि नंबर कटेंगे। अरे लिटरेचर जो होता है इसमें एग्जामिनर के पास में इतना टाइम नहीं होता कि वो आपके नंबर काटे। आपको क्या करना है, कोई भी कैरेक्टर है उसके नाम को अंडरलाइन कर देना। जैसे कि भोली है तो भोली अगर आप लिख रहे हो तो उसके बारे में आपको लिख देना। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा तो उसमें भी आप उस कैरेक्टर के बारे में आप उसे लिख सकते हो, क्योंकि अगर आप इस तरीके से लिखोगे तो टीचर को लगेगा कि भाई स्टूडेंट पढ़ के और उसको आपको हाईलाइट कर देना। बस आप सिंपल से क्या कर रहे हो कि आपके टीचर के माइंड के साथ में आप खेल रहे हो, तो ये बात आपको ध्यान रहे। प्लस ऑफ अगर जैसे कि पोइम्स हैं उनकी थीम एक बार आपको याद होनी चाहिए, अगर नहीं है कोई बात नहीं, मत लिखना, लेकिन अगर याद है तो और अगर टाइम है तो एक बार उसे ज़रूर से देख लेना, क्योंकि थीम जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। अगर आप उसे लिखोगे, उसको मिला करके आंसर लिखोगे तो बहुत ही ज़्यादा एक बेहतरीन इंप्रेशन जाएगा टीचर पे। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भैया लिखना किस तरीके से, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये है एक टॉपर की आंसर शीट। तो जिन भी स्टूडेंट की हैंड राइटिंग खराब है वो डरो मत यार, क्योंकि हैंड राइटिंग है ना किसी की भी ज़्यादा तोप राइटिंग नहीं होती, किसी की भी, सभी की नॉर्मल हैंड राइटिंग होती है। बस साफ सुथरी आपको अपनी नोटबुक रखनी है। जैसे कि इसमें कुछ बातें हैं जो कि आपको ध्यान रहे। सबसे पहला तो जो भी आपका क्वेश्चन है और ऑप्शंस के साथ में आपको इसे पूरा लिखना है। यहाँ पे क्या किया है इन्होंने, पूरा ऑप्शन इसमें इंक्लूड किया है, सी ऑप्शन लिख करके उसको कंप्लीटली आपको लिखना है। फिर उसके बाद में आपको एक लाइन का यहां पर इन दोनों के बीच में स्पेस छोड़ना है। फिर इसी तरीके से लिखना है, जैसे कि कोई भी वर्ड अगर आपको लग रहा है, जैसे कि इसमें इनविजिबल था तो इनविजिबल को अंडरलाइन कर दिया। जरूरी नहीं है कि आपको हर एक में अंडरलाइन करना हो, कुछ ऐसे बड़े आंसर्स हो उनमें आप अंडरलाइन कर सकते हो। इसी तरीके से एक लाइन का एटलीस्ट आप इसमें गैप छोड़ते हुए चलेंगे, ठीक है। फिर उस ठीक है, तो इस तरीके से आपको आंसर को लिखना है। और एक बात ध्यान रहे कि आपको जो आंसर है वो अपनी वर्ड लिमिट में लिखना है, कि जितना भी आपको लिमिट बोला गया है कि भैया तीन नंबर का आंसर है तो ये नहीं कि आप उसमें पूरा पूरा पेज भर रहे हो, सिर्फ और सिर्फ उसमें चार से पांच लाइनें सफिशिएंट है, उससे ज़्यादा लिखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद में चलते हैं हम लोग नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है हमारा राइटिंग वाला, कि राइटिंग वाला जो सेक्शन है इसमें बहुत बार गलती होगी, चोट मेरे साथ में भी हो चुकी है। जब मेरा ट्वेल्थ बोर्ड्स का एग्जाम था, हुआ क्या था कि मैंने अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दिया, मैंने देखा नहीं था कि वहां पर और वाली चॉइस है, तो मैंने फर्स्ट वाले को देखा, आधा पढ़ा और मेरे को पता लगा कि भाई इस बारे में लेटर, मैंने उसको लिखने लगा। लेकिन जब लिखने लगा तो मुझे पता लगा कि भाई इसमें तो आधा आ रहा है, इसके आगे क्या लिखूं मैं। तो इसीलिए आपको टाइम सेव करने के लिए आपकी आप फास्टली इसे लिख पाओ तो आपको क्या करना है कि क्वेश्चन को पढ़ के रफ पॉइंट आपको बना लेना है। जैसे कि अब मान लो कि आपको लेटर आ रहा है, लेटर टू एडिटर अगर आपको आया है तो आपको उस टॉपिक के बारे में क्या क्या लिखना है, आप उससे रिलेटेड एक एक पॉइंट रफ में लिख दोगे कि भाई सबसे पहला पॉइंट ये रहेगा, सेकंड पॉइंट ये रहेगा, थर्ड पॉइंट ये रहेगा, जिससे कि आप है ना उसे कंप्लीटली लिख पाओ। और अगर आपको लग रहा है कि हाँ भाई मैं इसमें नहीं लिख पा रहा, तो और वाला जो चॉइस है उसमें बहुत गलती होती है, क्योंकि मेरे भी इसके अंदर 20 मिनट खराब हुए थे। ये आज तक मेरे को दर्द होता है इस बात का कि काश यार मैं ये उसको देख लेता, पूरा सही ढंग से पढ़ लेता। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ के पूरे रफ पॉइंट बना करके देन फिर उसको आपको आंसर शीट के अंदर लिखना है। इसमें हो सकता है कि आपको 1 से 2 मिनट लगे, लेकिन इसमें आपका टाइम भी बहुत ज़्यादा सेव होगा, फास्टली उसे लिख पाओगे। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि राइटिंग सेक्शन से रिलेटेड कुछ बातें जो कि ध्यान रहे। सबसे पहली तो ये है कि हमेशा जैसे कि अगर आप लेटर स्टार्ट कर रहे हो या फिर एनालिटिकल पैराग्राफ स्टार्ट कर रहे हो तो हमेशा उसे एक नए पेज से आपको स्टार्ट करना है, जहां पर स्पेस देने की नीड है, जितने लाइन की नीड है उतने लाइन लिखने हैं। जैसे कि letter writing अगर आपको देखना है तो आपको वीडियो मिल जाएगा, एनालिटिकल पैराग्राफ की वीडियो मिल जाएगा, अनसीन passage का वीडियो मिल जाएगा, इन सभी का वीडियो मिल जाएगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप देख सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट है कि इसमें आपको फॉर्मेट को एज इट इज फॉलो करना है, क्योंकि फॉर्मेट गलती होते ही माइनस ऑफ वन मार्क्स हो जाता है, छोटी से भी एरर इसमें नहीं करना है। एंड फिर इसके बाद में जो लास्ट है वो है कि यहाँ पे इसमें स्पेलिंग मिस्टेक आपको नहीं करनी है, सिंपल वर्ड यूज में लेने हैं जिनकी स्पेलिंग आपको आती हो, फैंसी वर्ड्स यूज में मत लेना, क्योंकि जैसे यहां पर गलती करोगे एक गलती का यहां पर आपका माइनस ऑफ हाफ मार्क्स कर देगा एग्जामिनर। इतने ज्यादा बेकार होते हैं एग्जामिनर कि बस गलती कर तो तेरे नंबर काटने को तैयार है। इसीलिए ध्यान रहे कि आपको यहां पर गलतियां नहीं करनी है। फिर उसके बाद में जैसे कि आप लिख रहे हो लेटर, तो इसमें मैंने बता रखा है कि इसमें एक लाइन का स्पेस आपको छोड़ना है, इसी तरीके से आपको उसमें स्पेस दे दे करके अच्छे से लिखना है, क्योंकि एग्जामिनर जो है सबसे पहले आपका फॉर्मेट देखेगा। अगर फॉर्मेट में गलती होती ना तो वो ऐसे करके आपके मार्क्स यहाँ पे कट कर देता है, ऐसे काट देता है एग्जामिनर। एग्जामिनर को ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो इसीलिए ध्यान रहे कि आप कुछ कुछ चीजें जो कि ध्यान रखें। फिर उसके बाद में नेक्स्ट आता है कि ग्रामर। ग्रामर सेक्शन के अंदर कुछ भी नहीं है, जो भी ऑप्शन है उसको आपको फुल्ली लिख देना है। भाई इसमें एक एक लाइन के तो ऑप्शन होंगे तो वो आप लिख दीजिएगा, और एरर वाले क्वेश्चन है तो उसमें एरर, फिर उसके बाद में करेक्शन, इस फॉर्मेट में आपको लिखना है। और फिर इसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है, ज्यादा डरो मत, एग्जाम में वही आएगा जो तुमने पढ़ा और तुमने बहुत ज्यादा मेहनत करी है। यही बात बोल करके कल सुबह आपको एग्जाम देने के लिए जाना है। ऑल द वेरी बेस्ट, बहुत ही ज्यादा अच्छा एग्जाम होगा, आप इंग्लिश का एग्जाम फोड़ करके आने वाले हो, इस बात की गारंटी मैं आपको देता हूं। और मिलते हैं आप लोग इस नेक्स्ट वीडियो में। All the very best.